हमने अभी तक एप्लीकेशंस ऑफ Electrostatics में Capacitor को मेनली देखा। हमने देखा कि Capacitor क्या है, कैपेसिटेंस क्या है और कैपेसिटेंस को मेजर कैसे करते हैं। इसी से रिलेट करता है हमारा next topic, that is energy stored in a capacitor, कि बेसिकली कैपेसिटर्स के अंदर एनर्जी स्टोर किस फॉर्म में होती है और इसका क्या मैथमेटिकल फार्मूला है। इसकी एक डेरिवेशन है, आए उसको देख लेते हैं। आपके पेपर में अक्सर ये डेरिवेशन आती है या आपके पास क्वेश्चन आता है कि define capacitor and how to find the energy stored in a capacitor, कि हम लोग एनर्जी को कैसे फाइंड करते हैं जो Capacitor के अंदर स्टोर हुई होती है। आपको ये बात पता है कि जो एनर्जी है वो हमारे पास क्यू वी ओवर टू के इक्वल होती है, ठीक है जी। हमारे पास क्यू इंटू वी ओवर टू के इक्वल होती है और क्यू जो है वो हमारे पास सी वी के इक्वल होता है, ठीक है। ये चीज़ हमने फाइंड की थी अपने प्रीवियस टॉपिक्स में से। अगर मैं यहाँ पे क्यू की वैल्यू उसके अंदर पुट कर दूँ तो सी वी इंटू वी जो है हमारे पास सी इंटू वी का स्क्वायर हो जाएगा। आपको ये बात पता है ना कि अगर मैं सी वी को उसमें पुट करूँ तो सी वी वी जो है वो सी वी का स्क्वायर आ जाएगा और V is equal to E D है, जो हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल में इस चीज़ को देखा था, या पोटेंशियल ग्रेडियंट वाले टॉपिक में भी हमने इसको देखा था कि वी कैसे ई डी के इक्वल है। इसमें हमने देखा था वी जो है वो ई इंटू डेल्टा आर के इक्वलेंट होता था, तो हमने डेल्टा आर जो उसको भी डी से रिप्लेस कर दिया, यानी कि जो उन दो पैरेलल प्लेट्स के दरमियान का डिस्टेंस था, ठीक है जी। अब कैपेसिटेंस हमारे पास ये थी कि A into epsilon R epsilon naught over D, इसमें जो एप्सिलॉन आर था वो हमारे पास सी मीडियम ओवर सी वैक्यूम की रेशियो थी और एप्सिलॉन नॉट जो था वो परमिटिविटी ऑफ द फ्री स्पेस थी, वेयर एज ए और डी आपको पता है एरिया और डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स हैं। अब क्या करना है हमने बाय पुटिंग टू इन वन हमने इस सी की वैल्यू को ना उठा के ना इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देना है। जब हम इसको इस इक्वेशन नंबर वन में पुट करते हैं तो आप देखें यहाँ पे हमारे पास हाफ जो है सबसे पहले अलहदा हो गया, यह वाला जो वन बाई टू है ना इसको हमने अलहदा कर लिया। उसके बाद हमने सी की वैल्यू पुट की, सी की वैल्यू क्या है, A epsilon R epsilon naught over D, और इसके साथ वी का स्क्वायर था और वी की वैल्यू हमने निकाली थी दैट इज ई डी। और अगर हम इसका ई और डी का स्क्वायर खोल दें तो हमारे पास ई डी का स्क्वायर बनता है, ई स्क्वायर डी स्क्वायर बनता है, और वो डी स्क्वायर जो है वो डिनोमिनेटर वाले डी से कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास रिमेनिंग आइटम कुछ इस तरह का बचेगा जिसमें से ई स्क्वायर बाहर आ जाएगा और ए डी आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि A epsilon R epsilon naught था ना, वो ए जो है हमने डी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। और आपको यह बात पता है कि ए हमारे पास एरिया है जबकि डी हमारे पास डिस्टेंस है, और एरिया को किसी एक डिस्टेंस का मल्टीप्लाई करें तो वो टर्म हमारे पास वॉल्यूम कहला रही होती है, और इसी के बेस पे हम द प्रोडक्ट ऑफ ए डी जो हमारे पास वॉल्यूम कहला रही होती है, इसी के बेस पे हम उसको डिफाइन करते हैं एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम को, दैट इज यू ओवर ए डी, ठीक है। और हमारे पास जो यू बचेगा वो ये बचेगा half of epsilon R epsilon naught over E square, ठीक है। हमारे पास ये जो टर्म है ना ये एनर्जी स्टोर्ड इन अ Capacitor की है, क्योंकि जब भी हम एनर्जी स्टोर को निकालते हैं पर यूनिट वॉल्यूम हम उसको फाइंड कर रहे होते हैं कि कितना उसका वॉल्यूम होगा तो उसके अंदर कितनी एनर्जी स्टोर होगी। तो आपको ये फार्मूला याद रखना है, U is equal to half epsilon R epsilon naught into E square. आपके आने वाले न्यूमेरिकल्स में ये फार्मूला काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर रहा होगा जब हम एनर्जी स्टोर्ड इन अ Capacitor को फाइंड करेंगे।